Hello everyone, this is educator Kavita और आज मैं आपको एक country के बारे में बताऊंगी जिसका नाम है Trinidad and Tobago Trinidad and Tobago एक Caribbean country है Caribbean country का मतलब होता है एक ऐसी group of countries जो की Caribbean Sea के पास है और ज़्यादा explain करते हैं तो ये पाए जाते हैं South America continent में और जिस country की हम आज बात कर रहे हैं ये है वेरंजुला के पास और अभी अभी यहां के प्राइम मिनिस्टर जो लगातार दूसरी बार बने है और इनका नाम है कित राउले कित राउले जी दूसरी बार बने है consecutive second prime minister और इनको शपत दिलाई है Trinidad and Tobago की प्रथम महिला रास्पती ने जिनका नाम है पाउला में वीक अब मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ किस तरह से आप इन दोनों नेम्स को बड़ा easily याद कर लेंगे प्रेजिडेंट का नाम है पाउला में वीक इसका मीनिंग हो जाएगा कि पल में ही वीक जो है वो बीच जाता है पाउला में वीक मतलब पल में वीक और प्राइम मिनिस्टर जो है कित रावले कित रावले को याद करेंगे अगर हमारा कहीं सेलेक्शन नहीं होता है तो हमें कहीं भी रोने की जगा नहीं मिलेगी तो किते रोईए, लाइक आप इसको ऐसे correlate कर सकते हैं, कित रौले, तो किते रोईए, तो जब options आएंगे, आप easily correlate कर पाएंगे, अगर बात करते हैं, Trinidad and Tobago की currency की, तो यहाँ पर होता है dollar, dollar कहीं सारी country's की currency है, like Singapore में भी dollar होता है, New Zealand में भी dollar होता है, Australia में भी dollar होता है, USA में भी dollar होता है, हर एक country का अपना dollar है, और उसके अलावा अगर capital की बात करती है, तो capital है port of Spain, इससे easily पता लग जाता है कि इन countries पे किसकी dominance थी Spain की, तो यहाँ पर capital का नाम भी याद रखेंगे, port of Spain, और इसके साथ साथ जैसे Indian premium league, इंडिया में खेला जाता है, वैसे ही है Caribbean premium league, जिससे Bollywood King, शारूख Khan ने खरीता था, तो Caribbean जो यहाँ पर premium league है, यह सिर्फ एक country नहीं है, यहाँ पर काफी सारे countries है, उसी तरह से West Indies, West Indies कोई एक country नहीं है, यह group of countries है, Caribbean countries का एक group है, जिसमें Jamaica हो गया, काफी सारे ऐसी countries है, जो इसमें आती है, तो thank you so much for this video, यह video informative लगा, तो like, share और review करना न भूले, thank you